दोस्तों आजकल पथरी होना एक बिल्कुल सामान्य समस्या हो चुका है। कई लोग इससे बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। पथरी का सबसे बड़ा कारण होता है गलत लाइफस्टाइल और गलत खानपान। दोनों गलत आदतें ही पथरी की बीमारी को जन्म देती है। पथरी एक प्रकार का टॉक्सिन है जो हमारे शरीर से बाहर नहीं आता है और ये हमारे किडनी में जमने लगता है, तब जाकर हमारे किडनी के अंदर पथरी हो जाता है। अगर सही समय से पथरी का इलाज ना करवाया जाए तो ये आगे चलकर बहुत ही बड़ा मुश्किल हो जाता है। दोस्तों इससे बहुत ही ज़्यादा लोग परेशान होकर ऑपरेशन करवा लेना उचित समझते हैं। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसे ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा लेकर आया हूं जो कि अगर आप मेरे बताए अनुसार सिर्फ एक बार ही इसे इस्तेमाल कर लेंगे तो आप अपनी पथरी की समस्या से बहुत ही आसानी से छुटकारा पा सकेंगे। तो दोस्तों बने रहे इस वीडियो के साथ। दोस्तों साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे वो है दोस्तों हरा धनिया। दोस्तों इस धनिए को आपने ज़रूर खाया होगा, जो कि आपने इस्तेमाल किया होगा इसे चटनी में और सब्जी में। दोस्तों इस हरे धनिए के मदद से ही यहाँ पर पथरी का इलाज होगा। दोस्तों इसके लिए आपको क्या करने हैं कि इसके बनाने के दो तरीके हैं। एक तो आप इस धनिए के पत्ते को पचास ग्राम ले लें और छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें और काटने के बाद से इसे आधा लीटर पानी में डाल दें और आधा लीटर पानी में डालने के बाद से आप उस धनिए वाले पानी को मीडियम फ्लेम पर उबाल दें। दोस्तों जब पानी का कलर हल्का हरा रंग हो जाए तो उसके बाद से उतार कर पानी छान कर अलग कर लें और उस पानी में एक आधी कटी नींबू मिला लें। दोस्तों नींबू मिलाने के बाद से आपको क्या करना है कि आपको सुबह और शाम मात्र सौ एम एल की मात्रा में पी जाना है। दोस्तों अगर आप वैसा करेंगे तो आपकी पथरी भी ठीक हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर मैंने इस हरे धनिए को पीस कर पेस्ट तैयार किया हुआ है। दोस्तों इस पेस्ट को आपको क्या करने हैं कि आपको लेना है एक गिलास की मात्रा में गुनगुना पानी। दोस्तों पानी बिल्कुल गुनगुना होना चाहिए। और उसके बाद से हम क्या करेंगे कि हम इन सारे पेस्ट को, दोस्तों यहाँ पर भी आपके धनिए का मात्रा मात्र पचास ग्राम ही है, उस पचास ग्राम धनिए के पेस्ट को आप इस पानी में, गुनगुने पानी में मिला दें। दोस्तों गुनगुने पानी में मिलाने के बाद से आप क्या करें कि इसमें आप मिलाएं आधी कटी नींबू। दोस्तों नींबू में सिट्रिक एसिड होता है जो कि हमारे पथरी को तोड़कर बाहर निकालने में मदद करता है। दोस्तों आपको यहाँ पर एक आधी कटी नींबू लेने हैं और इसे बहुत ही आसानी से इसमें मिला देना है। दोस्तों ये नुस्खा बिल्कुल आयुर्वेदिक है, आपको किसी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। दोस्तों ये आपको दोनों इंग्रेडिएंट बहुत ही आसानी से आपके घर पर मिल भी जाएगा। तो दोस्तों अब क्या करते हैं कि हम इन दोनों को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। दोस्तों मिक्स करने के बाद से अब हम जानेंगे कि हमें इसका इस्तेमाल कब और कैसे करना है। दोस्तों इसका इस्तेमाल आपको सुबह खाली पेट करना है। दोस्तों आप सुबह जब भी फ्रेश हो जाएं तो फ्रेश होने के बाद से आप इस ड्रिंक को पी जाएं। दोस्तों अगर आपकी पथरी चार एम एम से छोटी है तो आप सुबह सुबह इसे चार से पाँच दिन पिएंगे तो आपकी पथरी गल कर बाहर निकल जाएगा। अगर आपकी पथरी चार एम एम से बड़ा है तो आप सुबह और शाम दोनों टाइम पी जाएं। दोस्तों इसके साथ साथ आपको कुछ बातों के ध्यान रखना है, जैसे कि आपको बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पानी पीना है। दोस्तों अगर आप मेरे बताए अनुसार इस नुस्खे का इस्तेमाल करके और बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पानी पीते हैं तो आपकी पथरी की समस्या बहुत ही आसानी से ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों हमारी जानकारी यहीं तक। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। तो दोस्तों हम आपसे मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।